आउसु बिल्लाही मेरे श्यातान रवर्जीम बिसमिल अर्खमान रहीम वेलकम टू सीक्रेट्स ऑफ सामया नाजरीन आज हम जिस टॉपिक को लेकर आपके सामने आए हैं वह वास्तू हिंदी में वास्तू कहते हैं इंग्लिश में इसको साइंस आफ आर्किटेक्चर कहते हैं इंग्लिश में इसको डिरेक्शन और जोन भी कहा जाता है और उर्दू में कहा जाए तो रहने की जगा आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि अल्ला पाक ने जब दुनिया बनाई तो चार एलेमेंट्स बनाए थे मटी, हवा, पानी और आग और अल्ला पाक की कोई भी बनाईवी चीज बेमाईनी नहीं है उसमें कोई न कोई वज़ा है, कुदरत है और वो हमारे लिए बहुत ही बैनेफिशल है आज हम इसी वास्तू के बारे में आपको मैं कुछ बताऊंगी कि हमारे घर में भी ऐसी डिरेक्शन्स होती है जिसकी वज़ा से हमारे घर में गुट लग और बैड लग लाया जा सकता है वास्तू को किस तरह से देखेंगे इस साइंस आफ आर्किटेक्टर को आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सी डिरेक्शन क्या बताती है क्या रिप्रेजेंट करती है आप कंपास लीजे अपने घर के मिडल हिस्से में में जो बीच का हिस्सा होता है वहां खड़े होके आपने उस कंपास को देखना है कि वेस्ट कहां है West जो होता है वो हमारा काबा जहां हमारा किबला होता है वो West है और West का जो Right साइट होता है वो North है और उसके बाद Back साइट जो है हमारी जो Peet है उसमें East आता है और फिर Left South अब West, North, East और South हमें क्या बता रहे हैं इनके कलर्स क्या है नौट जो Right पे है वो है जी वाटर एलिमेंट पानी का अंसर East जो है वो Earth एलिमेंट है मटी और South जो है वो आपका हो गया आग फायर एलिमेंट और West एयर एलिमेंट आप देखे एयर एलिमेंट जो है वो जब हम कोई भी Message युनिवर्स को भेजते हैं जो भी Subconscious में हम सोचते हैं वो Message जो है हवा के जरीए युनिवर्स में फैलता है और जो काम होने लगता है इसलिए इसलिए अलाग पाक में भी कुराने पाक में कहा है कि जो को मा करोगे वैसा होगा साइंस भी यही बताती है आज मैं इसी के उपर बात करूंगी कि नॉट पे अगर आपने रेड कलर के कटन्स डाले वे हैं या पिंक या औरेंज कलर के कटन्स या आपका वाल का कलर इस तरह का है तो वो कैश फ्लो में प्रॉब्लम लाएगा आपका कैश फ्लो नहीं होगा आना शुरू हो जाएगी इसी तरीके से अगर आप साउथ पे देखते हैं अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है कि जिसमें रिलेशन्शिप प्रॉब्लम हो रही है वाइफ एन हजबेंड के साथ प्रॉब्लम हो रही है आपका देखिए उसको आप गौर करिए अपने घर के हिस्से में कि आपके साउथ में कुछ ना कुछ गरबर है साउथ वेस्ट में साउथ में यह यह तो आपने कोई ग्रीन यह ब्लू कलर कर समाल किया यह तो आपकी वाल इस कलर किये यह कर्टन इस कलर के और इसी तरीके से आपका जो इस्ट है वह आपका ग्रीन और ब्राउ कर सकते हैं इस तरह की छोटी-छोटी चीजों से रेमेटीस को यूज करते हैं आप अपनी जिंदगी में बहुत आसानिया पैदा कर सकते हैं लेकिन यकीन लाजम है कि आपने इन चीजों पर बिलीफ करना है कि यह चीजें हैं यह अगर आप इस पर आप देखेंगे और आप पर आमल करेंगे तो आपको अच्छे रिजर्ट मिलेंगे अगर आप रावल पिंडी से हैं या असलामाबाद से हैं तो आप दिये वेगे नबर पर राप्ता कर सकते हैं आगे हम इसी तरह वास्तों को लेकर के बहुत सारी रेमेटीस और टिप्स आपके साथ में शेयर करती कर दो